हें वाटसब गाइस टैग बीज बाक विद अनदर वीडियो सो फिरिन आज के वीडियो में आपको एक टॉपिक में डिस्कस करना है और बताऊंगा कैसे उसका सॉलेशन वगर आपको मिलेगा वह आपका टॉपिक है ऑटो री पेमेंट या ऑटो पेमेंट का जो मैथड कर देते किसी भी अगर आप उसकाक क्या एक मैनेका तो वह आपका टॉ रिपेमेंट में-ध आन हो जाता तो आपका automatically deduct हो जाएगा और आपका new subscription एड हो जागा यानि आपको उसमें करने का कुछ जरूरत नहीं है तो इसे कारण क्या होता है मालीज आपको subscription नहीं लेना है बट आपको auto repayment जो आपका on रहता है उसको कैसे off करें कैसे डिसेबल करें मैं इस वीडियो में वही दिखाऊंगा और कैसे on करना वो भी आप देखी लेंगे साथ साथ में तो वही आपको पुरा auto repayment का फंड़ा है इस वीडियो में आपको मिल जाएगा वीडियो को लास्ते दिए आपको सारा चीज समझा जेगा auto repayment क्या होता है कैसे on करें off करें तो वीडियो को लास्ते दिए साथी friends आप हमें social media से follow कर सकते हैं link in description और चैनल को भी subscribe कर लेजिए ऐसी amazing and interesting videos देखने के लिए सो वीडियो स्टार्ट में auto payment का आपको मैंने मतलब अगरे बता दिया तो मैं आपको यहां पहले सबसे पहले Amazon से करके दिखाता हूं फिर मैं कोशिश करता हूं पिए आपका फोन पे होगा पेट्यम उसमें भी enable on-off कैसे करतें क्या है मैं बताता हूं तो सबसे पहले आपको Amazon पर ऊपन कर लेने आपके जो Amazon का app है तो मैं आपको मा दिख रहा होगा यहां पे प्रोफाइल पे आपको दिख रहा होगा option यहां पे प्रोफाइल पे दिख रहा है आपका personal details यह credit को KYC फिर payment setting में दिख रहा होगा आपको UPI आपको क्या करने नीची की तरफ scroll down करना यहां पे manage setting and preference जो है यहां पर आपको दिख रहा होगा मैं यहां ऊपर करता हूं थोड़ा इसको यहां पर आपको दिख रहा होगा जैसे कि मैं आपको manage automatic payments यहां पर आपको click कर देना है यह auto-related kuch और होता है इसके बारे में बात में बात करते हैं यह आपको हमें यहां बात करें auto payments your automatic payment जो होते हैं उससों ऐतो manage automatic payments आपको click कर देना है toddyl Penis के मारी किया CLICK wurden यहां पर देख सकते हैं, manage auto payment request जो है, यहां पर देख सकते हैं मेरा, you don't have any active auto pay request, set up auto pay to manage करके यहां पर दिखा रहा है, तो यहां पर आपको कोई भी अगर यहां पर शो करते हैं, तो आप यहां पर अपना उसको disable कर सकते हैं, उसको मतलब dealing करके यहां पर option आ जाते हैं, जो भी आप उसको disable कर सकते हैं, आपको UPI pin डालना पड़ता है, तब यहां पर आपका disable होता है, और आपका simply से यहां से disable हो जाता है, और यहां पर मैं history में देखता हूं, तो जैसे कि मैं आपको बता रहा था, मैंने netflix वगरा में कर रखा था, तो मैंने इसको disable किया है, तो यहां प पर यह आपका दिख रहा था, then, then अब मैं आगया हूं, यहां पर आपका phone pay पर आपको phone pay का app open कर लेना है, फिर आपको simply से आपको corner पर आपको अपना profile का जो logo रहता है, उस पर आपको क्लिक कर देना है, वो आपको कहां मिलता है, आपको मिल जाएगा left side एकदम top corner पर आपको जैसे क्लिक करते हैं, आपका ऐसा interference खुल जाता है, then, आपको क्या करना पड़ेगा, इसके बाद, so, यहां पर आपको जो auto pay का जो settings है, यहां पर आपको दिख रहा होगा, यह मेरा थो dark version में चल रहा है, मेरा phone पे, यह रहा आपका auto payment का जो setting यहां पर दिख जा रहा है, अब मैं यहां पर करता हूँ, इसको click, आपको यहां पर click कर देना है, जैसे मैंने किया, यहां पर जैसे की देख सकते हैं, मेरा यहां पर auto payment यहां पर दिख रहा है, मेरा यहां पर जैसे की मेरा kukoo FM मैंने इसका payment किया रखा था, तो यहां पर मेरा kukoo FM का जो auto payment से यहां पर मेरा अब जैसे मेरा सूब्सक्रिप्शन मैं थी सिर्टां कभी मैं ले रखा यहाँ पर जैसे खतम होता है मेरा auto payments मतलब मेरे bank account से amount deduct करके यह मेरा सूब्सक्रिप्शन कंटीन्यू कर देगा अगर मेरा bank account जैसे बताया कि sufficient balance नहीं तो यह decline हो जाका payment अब मैं यहां पे वो भी करके दिखा देता हूं कैसे इसको remove करें तो जैसे कि मैं बता रहा था यहां remove option आ जाता है decline revoke यहां जैसे auto payment has been has been revoked करके यहां दिखा रहा है लेकिन वापस हम remove करते हैं आपको मैंने बताया बार-बार प्लीज वेट करके दिखाते हैं not enable और यहां पे simply साब का जो है वह automatically मेरा हो गया है जैसी कि मैं बता हूं मेरा Amazon पर आपको करने के लापको यूपर जानला पड़ते हैं बहुत जगार डालना पड़ते हैं तो अब हम जाते हैं कहां पर पेटम में भी देख लेते हैं मैंने फोन पे का दिखा दिखा दी आपको Amazon पे का अब पेटम पर जाते हैं यह popular यह सब आप payment अप है अब गाइस जैसे कि मैं अपना पेटिय मैप पर आ गया हूँ इसमें भी सिंपली सापको आप ओपन कर लेना आपको लेफ साइड ऊपर की कॉनर पर अपने प्रोफाइल पर क्लिक कर देना देन आप यहां पर देख रहे होंगे यहां पर मेरको option दिख रहा है यहां पर उपर क सब्सक्रिप्शन में करता हूँ यहां पर क्लिक मैंने के यहां पर क्लिक जैसी मैंने क्लिक किया आप यहां पर दिखा रहा है मेरे यहां पर जैसे कि सब्सक्रिप्शन है आपका रिवोक या डिकलाइन हो जाता है तब आपके वहां से पेमेंट जो है आपका नहीं कटेगा और एक और बार बार रिपीट कर रहा हूं, अगर sufficient balance नहीं है, तो आपका payment decline हो जाता है, और रही बात इसा मैंने disable करने का दिखाते हैं, अगर आपको connect करना है, तो simply सा आपको यहां से set a new automatic payment पे click करके, वहाँ पे आपको choose कर देने, या तो आप जिस भी वहाँ पे click करते हैं, यहां से भी on off कर सकते हैं, और यहां से भी on off कर सकते हैं, आपने step by step देखा, मैंने आपको बताया है, कैसे आप auto repayment को off भी कर सकते हैं, या डिसेबल अनेबल कर सकते हैं, यह वीडियो दो लोगों के लिए हो गया, या एक तो पहला, जो बार बार जिसको नेट्लिक्स से किस सब्सक्रिप्शन चाहिए रहता है, तो अब उसको बार बार पेमेंट करना रहता होता है, उस payment method से, अगर वो इसको on कर देता है, तो इसको automatically, जितने दिन का है, जैसे end होता है, सब्सक्रिप्शन, automatically वो आपका renew हो जाता है, आपके bank के wallet वेगरा या उससे कट के, और एक और एक और helpful video उन लोगों के लिए, अगर परिशान थे कि आपका bank में पैसे वेगरा निया, automatic deduct हो जाता है, उसको कैसे off करें, तो साथी एक और इसमें वीडियो में point बता दूं, कि comment आने लग जाएगा वरना, कि मालिज अगर आपके bank account में balance नहीं है, तो आपका auto repayment नहीं होगा तब जाकि वो on and disable होता है, तो आशा करते हूं, वीडियो का इंफोर्मेटिव और नॉलिजबल लगाओ, साथी friends, lastly, thank you